आज हम बनाएंगे पोहे इसके लिए हमें चाहिए 200 ग्राम पोहा इसे नौट में चूड़ा भी कहते हैं दो मीडियम प्यास बारी कटे हुए तीन हरी मिर्शी बारी कटी हुई एक मीडियम टमाटा बारी कटा हुआ जीरा लीम्बू गल्दी पाउडर नमक और तेड हम पूबा फ्राइ करेंगे तेज डालेंगे तरी बंदो शमच्छ तेज गरम ओले देते हैं तेज गरम ओचुका इसमे जीरा डालेंगे तेज प्यास सब्सक्राइब कर दो हमने घरी मेचीं काट के रखी हुए थी मैशे ठालेंगे प्यास करेंगे वह सुद्टा जोगा निकाल के इसे अब धूएंगे इसे दो के रखा कर नहीं जाता है यह सो जाता है इसके उसे अंद्र स्बाइब होते हैं स्कामारा दूर चुका है प्याज को विश-बिश में हिलाते रहे चुक प्याज वो ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें कटा हुआ टमाटर दाव देंगे अब इसमें बाकी के बच्चे पे मसाले डालेंगे अदी आदा चमाज नमक स्वादा नुसार इसमें अब इसमें लीम्भू डालेंगे जो हमने इक लीम्भू काटके रखा हुआ है अब हम इसमें पोह दूखे रखा था यसे मिक्स करेंगे वाराष्ट्रा में प्यास को कांदाव होता है और इसे कहते है कांदा पोहा अब यह मिक्स हो चुका है आगे अची सही लाकि पी चैटेंगे पांच मीरत के लिए प्यान हो जाएगा अब यह पोगा हो चुका है अब हम इसे सब करेंगे तो यह था हमारा गंदा पोगा खुद भी खाए और और उको भी खिलाए